Hello friends, welcome to Bangalore की youtuber channel को। आज हम जाले को ही taj mahal को। तो taj mahal में कितना एंट्री टिकट और यहाँ क्या क्या है ये पूरा तुमना बताती, तो वीडियो में आखिर तक बने रहो। तो taj mahal को आने के वास्ते तुम्हें ओन व्हीकल में भी आ सकती या फिर मेट्रो में भी आ सकती। तो गेट में एंट्री होने के बाद में यहाँ पर देखो बहुत ज्यादा अंदर जाना, इसके वास्ते यहाँ पर तुम ना ऐसे कारा मिल जाती, तो या फिर तुम्हें चलने को भी जा सकती। तो ये आपको अप्रोक्सीमेट एक 3-4 किलोमीटर रहता है, इसका अलग से चार्जेस रहता है पर पर्सन। और तुम ना यहाँ पर ऐसे व्हीकल्स मिल जाती हैं, व्हील चेयर, ये व्हील चेयर हैंडीकैप्स वाले के वास्ते नहीं है, जो नॉर्मल आदमी रहती उन्होंने भी बैठ को जाती, चलने नहीं होता कर को बोल को इन्हों व्हील चेयर में बैठ जाती, उन्होंने लोग ढकलने को जाते सो। तो इतनी दूर आने के बाद मेन गेट से इतनी दूर आना चलने को या फिर व्हीकल्स में आने के बाद में यहाँ टिकट काउंटर है। तो इन्हों गाइड, हमें इनको गाइड हायर करे थे, तो जो जो भी यहाँ taj mahal की history है इन्हों हमने बताले को बोलने को जाले को थे। तो ये देख सकती हैं लाल पत्थरा में जो बना को ही राइट साइड में यहाँ और लेफ्ट साइड में इन्हों ये एंट्री का काउंटर बना को। टिकट लेने के बाद ऐसा टोकन मिलता है, तो टिकट 50 रुपए रहती है, तुम्हें ऑनलाइन लिए तो 40 पर 5 रुपए रहती है। अगर तुम्हें taj mahal के अंदर जाना, taj mahal के जो मुमताज और शाहजहां के मज़ारा ही वहां अंदर जाना तो तुम्हें 250 रुपए की टिकट लेना, 50 रुपए प्लस 200 रुपीज एक्स्ट्रा देना। देखो कितनी पब्लिक है, ये हमें नॉर्मल टाइम में गए थे वेडनेसडे के, जब सैटरडे संडे और ज्यादा पब्लिक रहती है। क्यू में खड़ने के बाद में कॉइन दे डालना, कॉइन दिए तो इन्हों स्कैन करती, थोड़ी देर लगती है स्कैन होने के वास्ते, 2-3 मिनट तो लगती है स्कैन होने के वास्ते। VIP counter भी है वहाँ अलग से, तुम ना उसका एक्स्ट्रा 150 रुपीज रहता चार्जेस, तो वो तुम ना क्यू में खड़ने की जरूरत नहीं रहती, विदाउट क्यू तुम्हें क्यू को स्किप कर को वहां से जा सकती, लेकिन कॉइन ऐसा सेम स्कैन कर को बुला ले को जाती अंदर। तो इसके बाद में यहाँ पर क्या भी अलग से जेंट्स के वास्ते क्यू, लेडीज के वास्ते क्यू क्या भी अलग नहीं है, दो भी एक ही क्यू। यहाँ पूरा चेकिंग करती है, ये लेडीज और जेंट्स के वास्ते अलग चेकिंग रहती है। तो चेकिंग करने के बाद यहाँ देखो सामने पानी के ऐसे नल्ला डाल को ही तुम्हें होना तो पानी भी पी सकती। तो चारों तरफ तुम्हें देख सकती, ये पूरा लाल पत्थरा में बना को हिंसो। तो यहाँ पर एंट्री होने के बाद में हमें अंदर जाने लगे। तो ये taj mahal का एंट्री गेट है, ये आपको वेस्ट गेट। तो ऐसे 4 गेट हैं सो। वेस्ट गेट आपको विजिटर्स के वास्ते रखो हैं सो। शाहजहां जब थे उनके टाइम में शाहजहां भी जब विजिट करते थे ये गेट से जाते थे सो।
तो ये आपको वेस्ट गेट जो अब हमें आए, ये दोनों तरफ जो देख रही हैं ये आपको रूम्स, जब शाहजहां के टाइम को मजदूर आते थे उनके वास्ते ये पूरे कमरे बनाए थे सो। और यहाँ मीना बाजार भी लगता था सो। तो ये मीना बाजार खास करके आगरा की घाघरा चोली वैसा सभी फेमस थे सो जब, तो लेडीज बहुत सारे लेडीज ये मीना बाजार लगाते थे। अब गाइड हम ना यहाँ बता रही है इसके बारे में, तो ये भी तुम्हें जरा सुन लियो। उसके बाद में हमें व्लॉग कंटिन्यू करती हूँ, वीडियो में बने रहो फ्रेंड्स।
कहते हैं। फोरकोर्ट का मतलब जानते हैं, घर का आंगन होता है ना, ये taj mahal का आंगन है। इसके 3 गेटों से एंट्री हो रहा है। सामने ईस्टर्न गेट है जो VIP gate है। डोनाल्ड ट्रम्प का नाम सुना है आपने? डोनाल्ड ट्रम्प का, Donald Trump, Pervez Musharraf, Bill Clinton, Lady Diana सभी उसी गेट से आते थे। और मुगलों के टाइम पर VIP लोग उसी गेट से आते थे। ये वाला गेट दिख रहे हैं सामने, ये साउथ गेट है, लेबर कॉलोनी गेट है। जब taj mahal बन रहा था तो 20,000 वर्कर पर डे वर्क करने के लिए इस गेट से आते थे मुगलों के टाइम पर। और ये आपने जो एंट्री किया है वो वेस्टर्न गेट है। यहाँ से फतेहपुर सीकरी 40 किलोमीटर दूर पड़ता है। मुगलों के टाइम पर अकबर की कैपिटल राजधानी रहा है। चौथा गेट है नॉर्थर्न साइड में रॉयल एंट्रेंस गेट, शाही दरवाजा। इस गेट की जो हाइट है 105 फीट है। कितना है? 105 फीट। मुगलों के टाइम पे जब taj mahal बन रहा था तो कैलकुलेटर कैलेंडर को मुगल नहीं मानते थे, हिजरी को मानते थे। हिजरी जानते हैं आप लोग? हिजरी। तो ऊपर देख रहे हैं 11 डोम बने ना, 11 इसके बैक साइड में और बने हैं ना। तो ये प्रूफ नंबर 1 है कि taj mahal को 22 ईयर का टाइम लगा। कितना? 22 ईयर। छोटे छोटे रूम देख रहे हैं, ऐसे ये रूम बना हुआ है छोटा सा, ऐसा ये चारों तरफ अराउंड में 210 रूम बने हैं। कितने? 210 रूम। जो व्यापारी वर्ग के लोग आते थे ईरान, इराक, टर्की से व्यापार करने के लिए यहाँ स्टे करते थे। ये गार्डन नहीं बना हुआ था, यहाँ पर सिर्फ ग्राउंड था ये, और यहाँ पर स्टे करते थे, सोने चांदी की असरफियां लाते थे, व्यापार करने आते थे। आगरा में नील की खेती होती थी, उसका व्यापार करते थे लोग। यहाँ से केरला जाते थे, मसाले खरीदते थे, स्टे करते थे और राजस्थान होते हुए ईरान, इराक, टर्की चले जाते थे। तो ये for the visitor and poor man use, व्यापारी वर्ग के लोग, गरीब लोग यहाँ पर स्टे करते थे। जितना भी ये रेड वाला स्टोन नजर आ रहा है आपको, अकबर की राजधानी फतेहपुर सीकरी से मंगाया गया है। कहाँ से? फतेहपुर सीकरी से। जितना भी लाल कलर का स्टोन है, जितना भी रेड वाला आप देख रहे हैं, मुगलों के बाद में भी यहाँ ब्रिटिश शासन भी आया, अंग्रेज लोग भी आए India में। अंग्रेजों ने लैम्प को लगवाया था जगह जगह, देख रहे हैं वो लैम्प लगी, काले कलर का लैंप लगा हुआ है ना। लॉर्ड कर्जन का नाम सुना है आपने? लॉर्ड कर्जन ने इस लैंप को लगवाया था सुंदरता बढ़ाने के लिए, जो काले कलर के लैंप लगा हुए हैं। मगर मुगलों के टाइम पर लाइट नहीं था, ब्रिटिश टाइम पर लाइट नहीं था, तो ऑयल वाली लैंप रख दी जाती थी, रोशनी का प्रबंध किया जाता। तो 20,000 मजदूर काम करते थे, 22 साल का समय लगा, 4 करोड़ रुपए में ये taj mahal बनके तैयार हुआ। 4 करोड़ में, 390 साल से ऊपर की बात है ये। हम बात कर रहे हैं 390 साल से ऊपर, यानी 1631 से लेकर 1653, 1631 to 1653, 22 year का टाइम लगा। तो चलते हैं पहले आप सामने फ्रंट साइड से बताते हैं, कुछ आए भी हैं यहाँ पर।
4 करोड़ वोट जमा।
और गेट है, फोर गार्डन है।
क्या है? सूरत अल फजर, यानी कि ये ब्लैक ऑनेक्स से लिखा गया है, पेंटिंग नहीं है। ब्लैक, ये
किसने लिखे? वही किसने लिखे ऐसे?
ब्लैक ऑनेक्स से लिखा गया है, यानी काले वाले स्टोन से लिखा गया है, पेंटिंग नहीं है। और इसके जो राइटर थे जिन्होंने इसको लिखा था, मोहम्मद अमानत खान सिराजी थे, उन्होंने लिखवाया था इसको। और ये कैलीग्राफी जो है इनग्रेविंग किया गया है वाइट मार्बल के अंदर, पेंटिंग नहीं है,
पेंटिंग नहीं है, राइटिंग है।
पेंटिंग नहीं है, ये स्टोन है,
क्यों तो मैं सिविल इंजीनियर हूँ, मुझे अच्छा पता है।
स्टोन के अंदर इनग्रेविंग किया गया है हाफ हाफ इंच, तो ये पेंटिंग नहीं है ये। तो सूरा अल फजर है, ये फजर की नमाज पढ़ने से पहले पहले इसको पढ़ा जाता है, ठीक है। तो पहला फोटो आपका यहाँ से आता है, यहाँ से आप अपने मोबाइल से भी खींच सकते हैं। थे काम करने के लिए, तो इसके पीछे लेबर रहती थी, 20,000 वर्कर पर डे वर्क करने आते थे, इस गेट के पीछे रहा करते थे सब। ये लाइन जो दिख रहे हैं ना, ये अंदर एक वाइट बिल्डिंग नजर आ रहा है आपको, उसके अंदर एक विंडो नजर आ रही है ब्लैक कलर की, वहाँ मुमताज और शाहजहाँ की कब्रें बनी हुई हैं, मकबरे बने हुए हैं। उसके अंदर से खड़े होकर आप देख सकते हैं इस गेट का आदमी कौन बंदा आ रहा है कौन नहीं आ रहा, क्योंकि मुगलों के टाइम पे कैमरे नहीं हुआ करते थे। तो आप बिल्कुल मिडिल में, आप हम इस गेट को टू पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, तो राइट हैंड साइड पे रेड वाला बिल्डिंग और लेफ्ट हैंड साइड पे रेड वाला बिल्डिंग सेम डिजाइन है। अरबी लैंग्वेज है भैया, इसको इनग्रेविंग किया गया है, पेंटिंग नहीं है। और ये सिस्टम यहाँ पर क्या किया गया है, जैसे ये लैंग्वेज है ना अरबी लैंग्वेज, जैसे ही आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे छोटे छोटे लेटर हैं, जैसे ही आप पढ़ते जाएंगे तो लेटर बड़े होते चले जाते हैं, bigger and bigger and bigger, top पर जाकर काफी बड़े बड़े लेटर हैं, मगर देखने में हमें सेम साइज लगते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा,
पर काश अगर हम इन छोटे लेटरों को ही ऊपर छोटे बना देते तो और छोटे लगते ना ऊपर देखने में हमें।
अच्छा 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 अच्छा,
तो यहाँ पर 3D system इस्तेमाल किया है, ऑप्टिकल इल्यूजन।
सही सही बोला आप।
और देखिए इंग्रेविंग किया गया है यहाँ पर, कितना डीप है ये, बहुत बढ़िया है। देख रहे हैं कितना, कभी मिटेगा नहीं ये कभी नहीं मिटेगा।
हाफ इंच सही बोला, हाफ इंच ही है ये।
सूरा अल फजर।
ये जो मैप देखे तुम्हें taj mahal का, बीच में taj mahal है, सो चारों तरफ आपको चार बाग बोलती, पर्शियन स्टाइल में ये बना को सो चार बाग।
तो ये चारों बाग में भी डिवाइड कर को ही तो काउंट करे तो टोटली 16 बाग होती सो। तो यहाँ पर जो एंट्री होती लाइन दिखाए थे गाइड, वो लाइन फॉलो कर ले को आए तो Taj mahal 3D effect में दिखता, ऐसा दिखता है कि Taj mahal पीछे जा रहा है। तो फर्स्ट टाइम जब हमें Taj mahal देखती हैं तो यहाँ से 5 मिनट देखने को खड़ गए थे, इतना खूबसूरत दिखता है Taj mahal. तो Taj mahal को आपको देखना तो यहाँ की history पहले जानना, क्या वास्ते Taj mahal बनाए और इसके जो भी इम्पोर्टेंट चीजें बना को ही Taj mahal के, वो जानने के बाद Taj mahal देखे तो और प्यारा दिखता और इंटरेस्टिंग दिखता Taj mahal फ्रेंड्स। तो Taj mahal को जब बनाए थे ये आपको 20,000 मजदूर मिलको बनाए थे। सो 391 इयर्स होगा Taj mahal बना को, लेकिन अब तक अभी इसकी खूबसूरती वैसी जो है। 4 सेंचुरीज हो गए बट Taj mahal को आज तक का क्या भी नहीं हुआ। बीच में थोड़े दरारा आए थे, वो क्या वास्ते का तो Taj mahal के अतराफ आपको कुएं बना को थे शाहजहां ने, उसमें आपको एक अलग टाइप की लकड़ी डालते थे, जो वो लकड़ी को जितना पानी मिलता Taj mahal का जो बेस रहता उतना मजबूत होते जाता था। लेकिन बारिश की कमी की वजह से यमुना का पानी जो सूखा था तो वहां पर कुएं सूख गए से वजह से तो ये बेस में वो लकड़ी के पानी नहीं जाता था और Taj mahal का बेस कमजोर हो गया था। उस वास्ते Taj mahal में थोड़े क्रैक्स आ गए थे वो टाइम में। अब उसके बाद में जब बारिश आने लगे वो बाद में सही हो गए। ये फाउंटेन्स जो तुम्हें देख रही हैं आपको 53 फाउंटेन्स बना को हिंसो और 16 बाग बना को ही अतराफ। ये आपको निशानी के Taj mahal आपको 1653 में कंप्लीट हुआ था कर को बोल को। ये जो तुम्हें देख रही छोटे छोटे बाग ऐसे 16 हिंसो यहाँ पर कंप्लीट। मुमताज का इंतकाल 38 इयर्स में हुआ था। उनके टोटली 14 बच्चे थे। तो लास्ट बच्चे के बर्थ के टाइम में उनका इंतकाल हो गया था। वो टाइम में डॉक्टर वगैरह नहीं थे तो हकीमा उनको बचा नहीं सके, बच्चे की बर्थ के वक्त उनका इंतकाल हो गया था। ये Taj mahal के ऊपर जो देख रही तुम्हें काले कलर के, ये आपको पहले सुनने के थे सो, लेकिन अंग्रेजान जब आए थे ये पूरा सुनने के चीज़ां लूट ले सो, तो ये पूरा काले कलर का जो है वो बाद में यहाँ गवर्नमेंट पित्तल का बना को लगा के सो। सबसे ऊपर जो बीच में मकबरे के ऊपर जो है ब्लैक कलर का, वो आपको 3 फ्लोर की बिल्डिंग जितनी हाइट रहती है उतना लंबा था सो, उतना बड़ा सुनने का था सो। वो बहुत सारे यहाँ पर कीमती पत्थरे थे। अंग्रेजा को ये कीमती पत्थरे को कोहिनूर के पत्थरे वगैरह बोलती हैं, वो बहुत सारे अलग अलग देश से अलग अलग कंट्री से मंगा को यहाँ पर लगाए थे सो। चाइना, जापान वैसे अलग अलग कंट्री से वो टाइम में मंगा के लगे थे सो। तो अंग्रेजा वो भी निकालने को चले गए बहुत सारे। तो अब जो यहाँ पर जो तुम्हें पत्थरे देख रही वो आपको कलरफुल पत्थरे 14वीं की चांद रात में, यानी कि पूरे चांद रात में ये पत्थरे आपको जब चांद की रोशनी ये पत्थरे पर पड़ती है तो ये चमकती, ये नेचुरल लाइट के जैसा दिखता है। ये दिन आपको टिकट आपको 500 रुपीज रहती है विजिटिंग टिकट।
और हाफ एन आवर के वास्ते अच्छे यहाँ पर विजिटिंग टाइम रहता है। यहाँ को ये लेफ्ट साइड जो देख रही है ये मस्जिद है सो, और पानी पीने के वास्ते भी यहाँ जगह है, ठंडी हवा आती रहती है, ठंडा पानी रहता है। तो राइट साइड और लेफ्ट साइड ये पूरे लाल कलर की जो बिल्डिंग दिख रही है इसके बीच में आपको taj mahal है। ये व्हाइट कलर का taj mahal बनाने के बाद शाहजहां ब्लैक कलर का taj mahal बनाने का प्लान था, लेकिन उनके बेटे औरंगजेब वो प्लान पूरा होने नहीं दिए। क्या वास्ते तो वो टाइम में बहुत सारा पैसा खर्चा हो जाता था, तो औरंगजेब के हिस्से में पैसा कम आता कर को बोल को उन्होंने वो डर से शाहजहां को कैद कर डाले थे, हाउस अरेस्ट। तो हाउस अरेस्ट करने के बाद उनके बेटे उनकी खिदमत कर ले को थे शाहजहां की। शाहजहां का इंतकाल वहां से अरेस्ट जब करे थे वो तभी उनका इंतकाल होगा था। इंतकाल होने के बाद में उनको यहाँ taj mahal में ले लेका को मुमताज की खबर के बाद उनको दफनाया गया था। उसके बाद ये जो तुम्हें देख रही यमुना नदी, ये बहुत गंदी थी, लेकिन अब क्लीन कर को ही ये नदी। ये यमुना नदी का पानी बारिश की वजह से, बारिश की कमी की वजह से सूख गया सो, लेकिन बहुत ज्यादा बड़ी थी ये नदी। ये जो ऑपोजिट देख रही है यहाँ को मेहताब महल, वहां चाको ब्लैक taj mahal बनने का प्लान था। सो वो यहाँ बहुत सारे मूवीज की शूटिंग्स वगैरह भी होती है, तो मैं बहुत सारे मूवीज में देखे रहेगा। अपोजिट में taj mahal दिखता और शूटिंग भी होते रहती है। taj mahal दिन का टाइम कलर जैसे ही सूरज का इसमें चेंज होते रहता है वैसा taj mahal का कलर भी चेंज होता है। ये देखो अब तुमना येलो दिख रहा रहेगा, लाइट येलो, तो मगरिब के वक्त ऐसा कलर दिखता है, सुबह के वक्त व्हाइट कलर दिखता है ऐसा। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो।